तो भाई intel के 14 जनरेशन Desktop Processor लॉन्च हो चुके हैं और भाई intel 13 जनरेशन ने जो किल किया था ना मतलब बैंग फॉर the buck, चाहे गेमिंग हो चाहे प्रोडक्टिविटी हो, जिस प्राइस पॉइंट पे जैसी Performance हमारे को मिल रही थी और 12 जनरेशन से जो अपग्रेड था वो काफी तगड़ा लीप था। लेकिन जो ये 14 जनरेशन लॉन्च हुई है रैप्टर लेक रिफ्रेश, ये एक अपग्रेड है भी और नहीं भी, सारा हम इस वीडियो में कवर करेंगे। हमारे पास प्रोसेसर आ चुके हैं और इस डब्बे के अंदर हमारे को एक core i five and core i nine processor मिलेगा, 14th जनरेशन वाला। आई नाइन वाला मिसिंग है क्योंकि pc build के अंदर लगा चुके हैं, टेस्टिंग भी तो करनी बनती थी। लास्ट जनरेशन से कितना हमारे को Performance में अपग्रेड मिलेगा या फिर क्या नई चीजें, क्या नए फीचर्स वगैरह मिलेंगे, and yes gaming and productivity performance भी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस टाइप की Performance हमारे को इस प्रोसेसर से मिली। इस वीडियो में हम सिर्फ आई नाइन की बात करेंगे, आई फाइव और आई सेवन की वीडियो सेपरेट आएगी। आप कमेंट सेक्शन में लिख देना क्योंकि बजट वाले यूजर्स यूजुअली आई फाइव और आई सेवन के लिए जाते हैं, तुम्हारे को क्या क्या जानना उस वीडियो में हम सब कवर करेंगे। तो ये जो हमारे 14 जनरेशन प्रोसेसर है ये पुराने सॉकेट पे ही वर्क करेंगे, जैसे कि मैंने बताया ना रैप्टर लेक रिफ्रेश, तो बस रिफ्रेशमेंट सी आ गई है कुछ। और यहाँ पे L G S seventeen hundred socket ये सपोर्ट करेंगे जो हमारा लास्ट ईयर था और लास्ट से लास्ट ईयर भी था, लाइक ट्वेल्थ जनरेशन में आ गया था ना ये वाला सॉकेट। 8000 मेगाहर्ट्ज तक की D D R five RAM support करते हैं और साथ में भाई हमारे को वाईफाई सेवन एंड थंडरबोल्ट फाइव का सपोर्ट मिलेगा। अभी वाईफाई सेवन वाले मदरबोर्ड तो आ चुके हैं जो हमने अपनी Test Bench में यूज भी करा है, बट थंडरबोल्ट फाइव वाले अभी प्रेजेंटली अवेलेबल नहीं है। हमारे को 2023 एंड तक या 2024 स्टार्टिंग में थंडरबोल्ट फाइव वाले मदरबोर्ड मिलने शुरू हो जाएंगे। और भाई थंडरबोल्ट फाइव पोर्ट के फायदे, यहाँ पे आप मैक्सिमम रिफ्रेश रेट का मॉनिटर आप कनेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे 240 वॉट पावर डिलीवरी तक का सपोर्ट हमारे को मिलेगा और साथ में हमारे को मिलेगी डबल बैंडविड्थ लास्ट जनरेशन के कंपैरिजन में, लाइक 40 जीबीपीएस थी थंडरबोल्ट फोर पोर्ट में, अब आपको 80 गीगाबिट्स पर सेकंड का सपोर्ट मिलेगा, यानी कि फास्ट डेटा ट्रांसफर स्पीड्स हो गए, उसके अलावा ईजीपीयू एनक्लोजर हो गए, उसके अलावा मतलब थंडरबोल्ट से तो कितने ही फायदा निकाल सकते हैं। अब वो तो जब प्रैक्टिकली आएगा तब आपको बताऊंगा मैं क्या सीन है। और जैसे कि हमने इसके अंदर यूज करा है 4900K, अब के लग गया तो मतलब अनलॉक्ड, यानी कि Overclocking। और लोगों को आजकल भैया बहुत जानने की इच्छा है कि Overclocking करनी है ये, और खुद से कुछ तीन दो पांच करके कोई मदरबोर्ड फूक दे रहा है, कोई अपना प्रोसेसर खराब कर ले रहा है, लेकिन intel ले आया सॉल्यूशन Overclocking का। अब एआई के साथ Overclocking का सीन क्या है, पहले क्या होता था ना, सब कुछ मैनुअली करना पड़ता था, अब एआई के थ्रू बहुत सारी चीजें आपका प्रोसेसर ही आपके लिए कर देगा, जिससे आप सेफली ओवरक्लॉक कर पाओगे। अभी हम नहीं कर पा रहे वो प्रोसेस क्योंकि हमारा जो मदरबोर्ड है ना उस पर latest बायोस का अपडेट नहीं आया हुआ, क्योंकि ऑब्वियसली लॉन्च से पहले वीडियो शूट हो रही है, आप लॉन्च वाले दिन देखोगे। तो ये जो एआई बेस्ड Overclocking है ना, मैं आपको फ्यूचर वीडियोस में बता दूंगा एक बार खुद एक्सपीरियंस करके प्रॉपरली। अब जरा तकनीकी बातें कर लेते हैं अपने प्रोसेसर के बारे में। Intel Core i nine forty nine hundred K हमारे पास है, जो हमारा 24 कोर्स 32 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। इसके अंदर 8 पी कोर्स मिल जाएंगे, 16 ई कोर्स मिल जाएंगे हमारे को। एंड ये जो पी कोर ई कोर वाला हिसाब किताब है ये हमारा ट्वेल्थ जनरेशन से चलता आ रहा है। हाइब्रिड आर्किटेक्चर और थ्रेड डायरेक्टर मैं बता बता के थक चुका अपनी वीडियो में, तुम्हें पता होगा, नहीं पता तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो से पता लग जाएगा। <laughs> और बाकी सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन आपके सामने है। एंड ये जो सीपीयू है ना, अप टू 253 वॉट तक जा सकता है अगर आप इसकी ताकत का पूरा इस्तेमाल करोगे। एंड तुम में से बहुत लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भैया जो स्पेसिफिकेशन है प्रोसेसर की वो बिल्कुल 3900 के वाली ही है। ये सारा कुछ लगभग हमारे को सेम मिलेगा, लेकिन इस बार जो ये रैप्टर लेक रिफ्रेश है ना, इसके अंदर हमारे को ज्यादा स्टेबिलिटी मिलेगी, प्लस जो हमारी Performance है वो काफी कांस्टेंट रहेगी लॉन्गर रन के अंदर भी। एंड एक और मजे की बात बताऊं, ये जो 14 जनरेशन लाइक 4900K के बारे में बात कर रहा हूं, ये सेम प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होंगे जिस प्राइस पॉइंट पे 13 जनरेशन के प्रोसेसर चल रहे थे। तो अगर आप नया pc build करोगे तो आप डेफिनेटली 14 जनरेशन के साथ जा सकते हो। अब 12 जनरेशन वाले को या 13 जनरेशन वाले को 14 पे जंप करना चाहिए नहीं, वो मैं आपको Conclusion बताऊंगा, वीडियो पूरी देखना, देखो छोड़ के नहीं जाना भाई को। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा भैया जल्दी जल्दी Performance दिखाओ क्या है यार, पहले Test Bench तो बता दूं, जो जो चीजें यूज करी है तुम्हें भी तो पता होना चाहिए ना कि कैसे हमने इसमें से Performance निकाली है। यहाँ पे सीपीयू में आपको बता ही चुका हूँ I nine forty nine hundred K है, और जो हमारा मदरबोर्ड है यहाँ पे वो है Asus ROG Maximus Z seven ninety Dark Hero Edition। और ये जो मदरबोर्ड है ना हमारे पास, ये वाईफाई 7 को सपोर्ट करता है and out of the box 14 generation processor को सपोर्ट करता है। अगर आपके पास Z690 या Z790 series का मदरबोर्ड है और आप 14 जनरेशन प्रोसेसर खरीद रहे हो तो आपको पहले 13 जनरेशन लगा के बायोस अपडेट करना पड़ेगा, जैसे यूजुअली हर बार होता ही है, तब जाके आपका 14 जनरेशन का सीपीयू सपोर्ट करेगा ओल्ड जनरेशन मदरबोर्ड्स पे। और यहाँ पे जो हमारी रैम है वो है Kingston Fury Renegade DDR5 7200 megahertz clock speed वाली 32 जीबी रैम हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे डुअल चैनल में। 2 टीबी की किंगस्टन की Fury Renegade Gen 4 SSD हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। और जो हमारा जीपीयू है Asus TUF Gaming RTX 4090 हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, जो हमारा 24 जीबी वाला ग्राफिक्स कार्ड है। एंड यहाँ पे जो हमारी पावर सप्लाई है वो हमने यूज करी है MSI Mag AI 1300P। वैसे 1300 वॉट की इसमें नीड थी नहीं, यहाँ पे 1000 वॉट भी आराम से चल जाती है, लेकिन हमने सोचा यार flagship flagship लग रहा है सब कुछ, तो पावर सप्लाई flagship लगा ही देते हैं। और ये रहे हमारे Benchmarks, Cinebench R23 के स्कोर्स आप देख सकते हो 40,000 के आसपास multi core and 2263 single core. और यहाँ पे सिनेबेंच 2024 भी हमने ऐड कर दिया, नंबर्स वगैरह आप देख सकते हो, फ्यूचर में कंपैरिजन के लिए काम आ जाएगा। एंड ये हमारा गीकबेंच 6 का बेंचमार्क, भाई तगड़े नंबर निकाल के दे रहा है। एंड यहाँ पे हमने क्रॉस मार्क का बेंचमार्क भी करा था, अगर आपको कंपेयर करना हो दूसरे सीपीयू से तो ये वाला बेंचमार्क काफी काम आ जाता है। उसके बाद पीसी मार्क 10 भाई 9186 स्कोर, जबरदस्त। ये सारे बेंचमार्क जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये सब सीपीयू इंटेंसिव बेंचमार्क है। उसके बाद कंपैरिजन कर लेते हैं 3900K के साथ, तो मल्टी कोर Performance में 7% का जंप है एंड सिंगल कोर में 5% का जंप मिलेगा सिनेबेंच R23 में। और वहीं पे गीकबेंच 6 भी आप देख सकते हो, हमारे को लगभग सेम साइज जंप मिल रहा है लास्ट जनरेशन से, जो कि ज्यादा नहीं है। और उसके बाद टीम रेड से भी हमने कंपेयर किया, इसके अंदर अच्छा खासा बूस्ट है, लाइक 7950X से अगर कंपेयर करेंगे तो सिनेबेंच R23 में 12% का मल्टी कोर में जंप है एंड 17% का सिंगल कोर में है, यानी कि भाई गेमिंग में ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा 4900K। एंड बाकी गीकबेंच 6 भी आप देख सकते हो, यहाँ पे भी हमारे को 10% और 6% का जंप मिलेगा मल्टी कोर सिंगल कोर में। ये तो हो गए भाई Benchmarks के नंबर एंड कंपैरिजन वगैरह, उससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि Performance में कहां पे स्टैंड आउट करता है। स्टिल थोड़ा सा प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पे अगर आपको बता दूं, लाइक सीपीयू लेवल वाले जो टास्क होते हैं भाई, यहाँ पे अल्टीमेट लेवल की मल्टीटास्किंग आपको करनी है, कोई दिक्कत नहीं देगा। किसी भी टाइप का मल्टी कोर वाला टास्क आपको करना है इस सीपीयू पे आप आराम से कर सकते हो। अब आती है गेमर्स की बातचीत, जिनको लाइव स्ट्रीमिंग करनी है, गेमिंग करनी है, साथ में चैट वैट चला के रखनी है लाइव स्ट्रीम के साथ, लाइक आपको डुअल मॉनिटर सेटअप बनाना है, वहां पे जीपीयू का तो रोल है लेकिन सीपीयू का बहुत बड़ा रोल है। जब आप ओबीएस वगैरह चलाओगे वहां पे सीपीयू की Performance बहुत ज्यादा मैटर करती है, तो आपकी लाइव स्ट्रीमिंग के साथ साथ जब गेमिंग चल रही होगी तो गेमिंग के एफपीएस भी ड्रॉप नहीं होंगे, आपकी लाइव स्ट्रीमिंग काफी स्मूथ वर्क करेगी इस प्रोसेसर के साथ। ऑब्वियसली भाई flagship मामला है यार। और उसके अलावा देखो जो प्रोडक्टिव टास्क होते हैं, जो सीपीयू लेवल वाले हैं वो तो ऑब्वियसली सारे हो ही जाएंगे, उसके साथ साथ अच्छा जीपीयू भी चाहिए होता है, लाइक थ्री मॉडलिंग रेंडरिंग वाले टास्क करने हैं, उसके अंदर हमारी कभी कभी मल्टी कोर Performance यूज होती है, कभी सिंगल कोर यूज होती है, depending upon the software. And वहां पे जीपीयू का तो देखो रोल होता ही है। अब आपका जैसा बजट होगा आप जीपीयू वैसा लगाओगे। वैसे I nine fourteen generation जब आप अफोर्ड कर सकते हो, सोच सकते हो तो मतलब मोटी पार्टी बातचीत है तो जीपीयू भी मोटी पार्टी वाला ही लगा लेना फिर। 4090 एंड भाई the most awaited part gaming and हमने भले ही 4090 लगाया हो, लेकिन गेम टेस्ट सारे 1080p पे करे हैं, क्योंकि जब रेजोल्यूशन कम होता है और तगड़ा प्रोसेसर होता है तो गेम ज़्यादा सीपीयू बाउंड हो जाते हैं और हमारा जीपीयू का ज़्यादा रोल नहीं रहता। आपको यहाँ पे सीपीयू की ताकत दिखानी है जीपीयू की नहीं। एंड बहुत लोग पूछते हैं ना कि सीपीयू का रोल क्या होता है गेमिंग के अंदर, भैया जीपीयू पावरफुल लगा लेंगे सीपीयू में क्या है सिंगल कोर Performance और गेमिंग तो बड़े चल जाएगी। नहीं सीपीयू का भी रोल होता है, जैसे आपके गेम के फिजिक्स हो गए, आपके जीपीयू के थ्रू रेंडरिंग चल रही है, बढ़िया फ्रेम रेट आपको मिल रहे हैं बट फिजिक्स के अंदर आपका सीपीयू का काम होता है, आपके गेम के अंदर एनपीसीज होते हैं, जो नॉन प्लेबल कैरेक्टर होते हैं, वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं चीज़ों को लेके, कैसे वो प्रोसेस कर रहे हैं। कभी तुमने देखा ना वो एनपीसी ऐसे टेढ़ी मेढ़ी घूम जाती है, कोई बंदा इधर से जा रहा था वो घुस ही नहीं पा रहा होता, मतलब गेम्स में हो जाता है ना ग्लिच वगैरह, वहाँ पे सीपीयू का रोल होता है। तो जितना तगड़ा सीपीयू आपका होगा ना तो वो सारी चीज़ें परफेक्टली काम करेंगी। तो जरा गेम टेस्ट पे नज़र मारो, देखो सीपीयू कैसा परफॉर्म करता है, फिर बात करते हैं Conclusion की। यहाँ पे जब सीपीयू को टेस्ट कर रहे हैं तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वैलोरेंट, और यहाँ पे सेटिंग्स को रखा हमने हाई पे, एंड बाई हाई सेटिंग्स में हमारे को 500 600 एफपीएस के आसपास मिल रहा है, एकदम ज़बरदस्त Performance. उसके बाद हमने टेस्ट किया काउंटर स्ट्राइक 2, यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है वेरी हाई पे, एंड वेरी हाई सेटिंग्स पे 1080p पे हमारे को आराम से 350 400 एफपीएस के आसपास मिल रहा है। उसके बाद हमने टेस्ट किया जीटीए 5, यहाँ पे वेरी हाई पे रखा था सेटिंग्स को, और यहाँ पे हमारे को पीक एफपीएस मिल रहा है 188 एफपीएस, इससे ऊपर जीटीए 5 में आते ही नहीं है। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं RDR 2 favour quality preset, सब कुछ अल्ट्रा पे, एंड यहाँ पे हम कोई भी अपस्केलिंग यूज नहीं कर रहे क्योंकि यहाँ पे हमारे को सीपीयू टेस्ट करना है एंड रेजोल्यूशन 1080p पे। यहाँ पे बढ़िया हमारे को 150 160 एफपीएस के आसपास मिल जाएँगे। उसके बाद टेस्ट करें साइबरपंक अल्ट्रा सेटिंग्स पे, no DLSS no ray tracing 1080p resolution, and यहाँ पे हमारे को आराम से 180 190 एफपीएस के आसपास मिल रहा है। भाई प्रोसेसर की Performance बढ़िया निकल के आ रही है, एंड सीपीयू पे देखो लोड कितना पड़ रहा है, 5.6 गीगाहर्ट्ज तक जा रहा है, 35 टू 40% हमारा सीपीयू यूज हो रहा है, एंड वाटेज भाई 200 250 वॉट यूज करना है। एंड यहाँ पे ये सारी चीजें विदाउट Overclocking है अभी, और यहाँ पे सीपीयू के टेम्परेचर्स भी आप देख सकते हो अच्छे खासे मैनेज्ड है, 70 75 के आसपास ही है। उसके बाद स्पाइडरमैन मुल्ली भैया हमारे, एंड वेरी हाई सेटिंग्स पे टेस्ट करें ना डीएलएसएस है ना ray tracing, and very high settings पे 1080p पे हमारे को 200 प्लस एफपीएस मिल रहा है आराम से यहाँ पे। और उसके बाद कॉल ऑफ़ ड्यूटी वॉरज़ोन 2.0, यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है एक्सट्रीम पे, एंड कोई भी अपस्केलिंग वगैरह यहाँ पे नहीं हम यूज कर रहे हैं। एंड यहाँ पे भी आराम से हमारे को 180 190 एफपीएस के आसपास मिल रहा है। एंड सीपीयू के स्टैट्स आपके सामने है, 180 200 वॉट तक पावर ड्रॉ और ये 5.6 गीगाहर्ट्ज तक क्लॉक स्पीड जा रही है। 35 टू 40% हमारा सीपीयू यूज हो रहा है क्योंकि भाई 1080p रेजोल्यूशन है। एंड टेम्परेचर्स आप देख सकते हो क्या बढ़िया मैनेज कर रहा है सीपीयू हमारा, 70 75 समटाइम 70 बिलो एज वेल। तो भाई ये थी हमारी तरफ़ से 14900K की ये कह लो कि इनिशियल इंप्रेशन वाली वीडियो, क्योंकि ये जो प्रोसेसर है ना हमारे पास कुछ एक दो दिन पहले ही आए थे, हम ज्यादा टेस्ट नहीं कर पाए, जितनी टेस्टिंग हमने करी वो सारी आपको हमने दिखाई दी है। इसके अलावा हमारे पास AMD Ryzen 9 7950X भी है, उसके अलावा i9 3900K भी है। हम सोच रहे हैं उसके साथ एक प्रैक्टिकल कंपैरिजन वगैरह भी करके देखें क्या क्या चीजें कहां कहां स्टैंड आउट कर रही है, आपके क्या सवाल है उन सब चीजों को लेकर भाई कमेंट सेक्शन में बता देना, हम फ्यूचर वीडियोस में उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। एंड अब आता है मेन सवाल, अगर आप ट्वेल्थ जनरेशन पे हो तो क्या आपको फोर्टीन जनरेशन पे जंप करना चाहिए? लाइक अगर आप अपग्रेड के लिए देख रहे हो तो ट्वेल्थ जनरेशन वालों के लिए तो मेरा आंसर प्रॉपरली अभी हाँ, आप अपग्रेड कर सकते हो, अच्छा खासा जंप आपको मिलेगा, बेंचमार्क स्कोर्स वगैरह से आप कंपेयर कर ही सकते हो। अब बात कर लेते हैं थर्टीन नाइन हंड्रेड के वाले यूजर्स के लिए। आपने बेंचमार्क स्कोर्स वगैरह देख लिया, आपको पता लग गया होगा ज्यादा जंप है नहीं, तो मेरी तरफ से तो ये रिकमेंडेशन है थर्टीन नाइन के पे चला रहे हो तो उस पर चलाते रहो। लेकिन अगर आप एक नया pc build कर रहे हो और आप i9 के लिए जाना चाहते हो, flagship pc build कर रहे हो, तो आप 14900K के लिए जा सकते हो, क्योंकि अकॉर्डिंग टू र्यूमर जो 14900K की प्राइसिंग है वो सेम टू सेम 13900K वाली होने वाली है, लाइक 50 टू 60,000 के आसपास। अब ये नहीं पता कि 13900K कितना गिरेगा, अगर वो ज्यादा गिर जाता तो भाई फिर तो भाई सीन बहुत ज्यादा चेंज हो जाएगा, उसके लिए मैं अभी स्टेटमेंट नहीं दे सकता। अब आता भाई मेन सवाल, लाइक सवाल of the century, team red या फिर टीम ब्लू। लाइक AMD की 8000 सीरीज कब लॉन्च होगी, क्या सीन है, हमें 8000 सीरीज का वेट करना चाहिए, 14 जनरेशन कंसिडर करनी चाहिए। जो भी नया pc build कर रहे हैं flagship में, तो मैं कहूंगा भाई अभी मेरे पास कोई न्यूज नहीं है। जितना मैं जानता हूं AMD के बारे में, AMD हमेशा CES के आसपास अपना लॉन्च करता है। लाइक इस बार CES 2024 में जनवरी में, तो हो सकता है जनवरी में Ryzen 8000 सीरीज भी लॉन्च हो जाए। तो क्या कुछ नया आएगा क्या कुछ नहीं, वो तो तब की तब देखी जाएगी। वैसे जितना मैंने देखा है flagships में ना ज्यादा डिफरेंस आता नहीं है, लेकिन क्या पता दूसरी पार्टी कुछ इस बार नया ही कुछ कर दे, तो वो तो भाई जब आएगा तब की तब देखेंगे। बाकी टीम रेड टीम ब्लू, जो लड़ना कमेंट सेक्शन में लड़ो, एल्गोरिदम बढ़ाओ। तो बस मेरी तरफ से ये था आज की वीडियो में। पसंद आए वीडियो लाइक मार देना, कोई भी सजेशन हो हमारे लिए वीडियो से रिलेटेड, या कोई क्वेरी हो या कोई फीडबैक हो, कमेंट सेक्शन में भाई लिख देना, हम कमेंट्स वगैरह सारे पढ़ते हैं। पहली बार सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।